जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में कहा है ए और बी दो पर्सन है, उन्होंने कुछ उधार अमाउंट लिया, वो अमाउंट है पहला 3,000 और दूसरा 3,200 और सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लिया है और टू वन बाई टू ईयर के लिए लिया है। और बी जो है कहता है कि वो फोर्टी रुपीज़ इंटरेस्ट के ज़्यादा पे, पे करता है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन है कैसे हैंडल करना है आपको, अगर ओरली करना है तो इन दोनों का डिफरेंस निकालेंगे। डिफरेंस कितना है आपका 200, रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे सेम दे रखा है इसने, तो मैं आर बाई हंड्रेड मान लूँगा इसका, इनटू में ये मेरे पास कितना होगा फाइव बाई में टू ईयर होगा। ये डिफरेंस मेरे पास अमाउंट का है, इंटरेस्ट का डिफरेंस है, तो ये मेरे पास टोटल इंटरेस्ट का डिफरेंस एक्चुअल में दिया हुआ कितना है इतना, इस दोनों से काटूंगा तो ये मेरे पास कितना आएगा 8%, यानी कि आर इजकल टू मेरे पास कितना आएगा आपका 8% आएगा, यानी कि ऑप्शन बी आएगा। आइए इसको देखते हैं एक बार सॉल्व करके। देखिए टोटल कितना दे रखा है, थर्टी टू हंड्रेड रुपीज़ दे रखा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट मेरे पास में आर बाई हंड्रेड दे रखा है, टाइम पीरियड तो मेरे पास में फाइव बाई टू ईयर दे रखा है, इसमें से माइनस करूंगा थ्री थाउजेंड रुपीज़, आर मेरे पास सेम है आर बाई हंड्रेड इंटू में फाइव बाई टू हो जाएगा। ये, ये सेकंड वाले का इंटरेस्ट और ये फर्स्ट वाले अमाउंट का इंटरेस्ट, दोनों का डिफरेंस जो है वो डिफरेंस किसके बराबर है, फोर्टी रुपीज़ के बराबर है। तो यहाँ से मेरे पास में फाइव बाई में टू हंड्रेड तो मेरे पास में एज इट इज़ बाहर आ जाएगा, इसका डिफरेंस करूँगा तो थर्टी टू हंड्रेड आएगा मेरे पास में, माइनस का मेरे पास में कितना आ जाएगा थ्री थाउजेंड रुपीज़ आ जाएगा। इन दोनों का डिफरेंस करूँगा तो ये डिफरेंस किसके इक्वल होना चाहिए फोर्टी के बराबर। तो यहाँ से देखूंगा ये मेरे पास कितना आ जाएगा फाइव बाई में टू हंड्रेड आर इंटू में इनका डिफरेंस करूँगा तो टू हंड्रेड आ जाएगा, इक्वल टू में फोर्टी आएगा, और इस टू हंड्रेड से ये टू हंड्रेड गया, इस आर से ये आर गया, यानी कि सॉरी फाइव से फोर्टी गया तो कितना आएगा मेरे पास में 8% आ जाएगा, यानी कि आंसर जो आएगा वो ऑप्शन बी होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।